स्वागेता आपका एक और नहीं वीडियो में और आज में आया हुआ हूँ जगत्पुरा और यहां पे एक अपनी साइड चल रही है फ्लेट्स की जिसमें 3 और 4 वी एज़के के फ्लेट्स में आज आपको दिखाने वाला हूँ सबसे पहले अभी जहां में खड़ा हूं वह जगे अक्षे पाथ के नाम से जानी जाती अक्षे पात्र चोरहा इसे बोला जाता है । और यहां से सज्ट वोकिंघ डिश्टेंस पर पिछे की तरब अक्षे पात्र यह मंदीर है वो है और यहां पिछे की तरफ आप देखोगे विवा सिटी मॉल है पास में रिवन रेखा होस्पिटल है तो सुईदाई यहां पे आसपास कम्प्लीट है जो भी आपको चाहिए उधर की साइड आप देखोगे तो उधर आप देख सकते हो बेंक वगेरा आरी सुईदाई य वो आपको दिखाएंगे तो यहां से एक बार हम सिधा साइट पर चलते और आपको साइट दिखाते हैं तो देखे आप अगर साइट विजिट के लिए यहां पर आना चाहते हैं तो अक्से पात्र से यह जो रोड है सीधी कनेक्ट हो रही है और इस रोड पर आप लगबग एक किलो मेटर के आसपास सलोगे तो यह डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा वहां पर आप कॉंटिक करके पूरी ही डिटेल्स ले सकते हैं कि तो दोस्तों हम आगे यहां पर जो अपनी प्रोपर्टी जो बन रही है जो बिल्डिंग है वहां पर पिछे की तरप आप लूप सब्सक्राइब बील्दिंग का एग वाई फिस तरीके का है जी प्लस और 60 feet की रोड पे लोकेटेड है और यहां पर हम पूरी ही देखेंगे भी पार्किंग वगेरा किस तरह की है किस तरह का यहां पर फ्लेट है वेंटिलेशन किस तरीके का है उससे पहले माँ आपको यहां पर आसपास की जो मेन लोकेशन से वह आपको एक बार बता देता हूं तो जेप्पूर इंटरनेशनल एयर्फोर्ट लगबक साधे 9-5 km की डिस्टेंस पर है भॉम्बय होस्पिटल है जीवन्रेखा होस्पिटल है लगबक 1-5 km की दिस्टेंस पर है साथ ही जो जेशरी Waal Global School है लगबक ड़न के डिस्टेंस पर है स्पोर्ट्स एकेडमी आपको यहां पर आसपास ही मिल जाती है और यहां पर जो फ्लेट्स है वो जेडिये प्रूड के साथ ही रेरा प्रूड है तो आप अगर किसी भी मतलब नेशनलाइज बैंक से भी लोन कराना चाहो तो उससे भी लोनेबल प्रोपर्टी है बढ़ते है तरफ है और यहां पर सबसे जो बढ़िया चीज है वो यह है कि आपको पूरी तो यहां पर सेक्योर्टी सिस्टम मिल जाएगा 24-7 CCTV केमराज साथी गार्ड यहां पर रहेंगे और पार्किंग का जो एरिया है यार बहुत ही स्पेसियस यहां पर मिलने वाला है टोटल यहां करता है कि आप अपनी कार को टाये लेकिन यहां वो दिकत आपको नहीं आएगी क्योंकि स्पेसियस बहुत है बिल्कुल किसी को भी डिस्टर्ब किये बिना आप मतलब आसानी से पनी कार निकाल सकते है और पार्किंग एरिया आप देखी सकते किस तरीके का है फ्लोरिंग की में बात करूं तो नीचे की तरफ यहां पर मार्बल की फ्लोरिंग करके दी जा रही है साथी बिल्डिंग में पानी के लिए साथी बिल्डिंग में यहां पर पानी के लिए सेपरेट बिल्डिंग का बोरिंग है ओटोमेटिक सेंसर सिस्टम रह रहेगा अब देखें यहां और यहां बिल्डिंग में रूप टोप आपको गार्डन दिया जाएगा रूप टोप गार्डन के साथ ही ओपन जिम यहां पर रहने वाला है और यहां से एक बार हम सीधा उपर की तरफ चलते हैं आप यहां पर जीनना है उसके चोड़ा ही देख सकते हैं काफी वाइड साइ साइज में आपको यहां पर काफी वाइड यहां पर जीनना दिया हुआ है लोबी एरिया भी काफी स्पेशियर से साथ ही अपने जो फ्लेट से वेंटिलेशन बहुत ही प्यारा है यहां पर 3 वी एज की जो फ्लेट है लगवग 1266 स्कॉयर फिट के आसपास है और 4 वी एज क वू कि आपको दिखाते हूं इसमे फिटिंग की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो फिटिंग जो है बहुत में प्यारी व्रेंड़ेट फिटिंग के जैसे ही अपना जो जो लिविंग डईनिंग कि इत्तना इस्पेशियर से घॉक pockets phone ज्स व्लिए अब पूरी आप अपारा क जाएगी साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं अपना जो लिविंग डाइनिंग एडिया किता स्पेशियस है बहुत ही स्पेशियस साइज में है यहां देखोगे तो यहां कुछ इंटीर का फार्ट और अपना लिविंग एरिया यहां पे आसानी से मददा अपन सेटब कर सकते हैं डाइनिंग अपना इजिली सेटब कर सकते हैं इधर की साइड देखोगे तो LED का जो पेनल है काफी बड़ी साइज में यहां पर तयार करके दिया जा रहा है उपर की डिजैंस देखिया एक बार बहुत ही खूबसूरत से यहां पर सीलिंग डिजैंस के साथ यह तयार करवा रहे हैं और इसमें जैसे आप किचन देखोगे ओपन किचन है स्पेशियस है इसकी एक्जैक्ट जो डाइमेंशन है किचन की बेड्रूम्स की सारी में आपको मेंशन करके डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा किचन में नीचे की तरफ आप देखोगे तो ड्रोवर अगेरा बहुत ही बढ़िया यहां पर दिये हुए है है वेंचिलेशन हर जगा आपको मिलेगा जि बेड्रोव में मैं और यहां पर성णिंग बताओं उपन किचन आगया आगे तरफ दो बेड्रूम है एक बेड्रूम यहाँ पे सब में आपको विंडोज मिलेगी अब यहाँ पर इस बेड्रूम की साइजेज लगबक सवा ईस्वाइश वाई सवा थेरा के आशपास है और यहाँ बेड्रूम में आप देखोगे विंडोज इधर की तरफ और यहाँ यहां पर वोडन की तयार करा के दे रहे हैं एसी फिटिंग्स के पॉइंट सब जगा मिल जाते हैं यह बालकनी एरिया यहां पर पार्ट रेजिदिंग्सी के नाम से यह अपना प्रोजेक्ट है अगर आपको फोटोग्राफ वगरा डिटेल्स कुछ भी चाहिए प्रोजेक्ट की लोकेशन तो आप वोटसप पर मेसेज कर सकते हैं और वहां पर पूरी डिटेल ले सकते हैं अब देखिए आप जो कोमन बाथ रूम है कोमन और अटेज दोनों तरह से इसे यूज कर सकते हैं और यह इवना सेकिंड बेडरूम और इस बेडरूम में भी आप देखो कि बालकनी अरिया इसमें भी आपको दिया जा रहा है आगे की तरफ यह अपना लास्ट बेडरूम है यहाँ पर थर्ड बेडरूम और इस बेडरूम में भी आपको वाडरोब साथ ही सिलिंग डिजाइन और अटेज में बाथ रूम दोस्तों अगर आप इस प्रोपर्टी की विजिट करना चाहते हैं इंट्रेस्टेड हो तो नीचे देवे नमबरों पर आपको आपको आज का वीडियो पसंद आया तो आपको आज करें वीडियो को साथी ऐसी और भी प्रोपर्टी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी जो हमने प्रोपर्टी देखी यहां पर 3BHK का फ्लेट आपको 45 लाग रुपे में मिलने वाला है साथी 4BHK 1500 स्क्राइब फिट में जो बना हुआ है वह आपको 50 लाग रुपे में मिलने वाला है साइट विजिट के लिए आप नीचे दि सब्सक्राइब